नमस्कार बच्चों, उम्मीद है आप सब सभी बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपको varn vichched का टॉपिक फिर से लेकर आई हूँ सिखाने के लिए, लेकिन ऐसे नियम आप प्रैक्टिस ऐसे करेंगे ताकि आप बिल्कुल भी आप एग्जाम में एकदम गलत ना करें। और 100% मतलब आपके पांच मार्क्स के लिए अगर varn vichched आते हैं तो पांच मार्क्स स्कोर करेंगे, दो मार्क्स के लिए अगर आते हैं तो दो मार्क्स स्कोर करेंगे। लेकिन ये 100% गारंटी है कि आज का वीडियो अगर आप पूरा देखेंगे तो आप varn vichched में कभी भी गलती नहीं करेंगे। बच्चों आज का जो विषय है वो एनसीईआरटी की पुस्तक से है। एनसीईआरटी पाठ्य पुस्तक स्पर्श कक्षा नौवीं दुख का अधिकार पाठ का bhasha adhyan prashn का पहला नंबर है। ये cbsE board की है, आ, तो आप लोग अगर जो भी बच्चे cbsE board से है तो वो अपने पाठ्य पुस्तक में देख सकते हैं। ये सेम उसी पाठ का प्रश्न है। तो बच्चों यहाँ पर देखिए लिखा है आपके कि निम्नलिखित शब्द समूहों को पढ़ो और समझो। तो कंघा, पतंग, चंचल, ठंडा, संबंध। फिर यहीं पर नीचे फिर से वही लिखा है, कंघा, पतंग, चंचल, ठंडा, संबंध। तो इन दोनों में क्या अंतर है बता सकते हैं बच्चों? मैंने आपको varn vichched में सिखाया है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं आप, बताइए जल्दी। जी बच्चों ये क्या है, अभी इसी वर्ग का Pancham Akshar का इस्तेमाल किया गया है। जैसे आपको मैंने बताया था आपको कि Pancham Akshar क्या होता है, ठीक है। तो ये सारे देखिए, ये ये जो anuswar है, ये anuswar है, इसी की जगह पर ये Pancham Akshar का प्रयोग किया गया है, ठीक है बच्चों। तो हम नेक्स्ट में जब varn vichched करेंगे नीचे तो मैं उसे अच्छे और भी विस्तार से इसको आपको समझाती हूँ। दूसरा दिया है Akshunn,Sammilit, Duanni, chavanni, ann, ठीक है। संशय, संसद, संरचना, संवाद, संहार, अंधेरा, बाण, ठीक है। इस तरीके से मुंह, ईट, महिलाएं, मैं, मैं। तो अभी इसमें क्या है, अभी ये बताइए मुझे कि ध्यान दो कि ये Pancham Akshar जो है, Pancham Akshar कहलाते हैं, अंग, ईय, अड़, न और म, ये क्या होते हैं, Pancham Akshar कहलाते हैं। इनको लिखने की विधियां आपने ऊपर देख ली कि इसको हम कहीं anuswar के रूप में लिखते हैं और कहीं Pancham Akshar के रूप में लिखते हैं, ठीक है बच्चों। इन्हें दोनों भी में से किसी भी तरीके से लिखा जा सकता है और दोनों ही शुद्ध रूप है। हाँ, एक Pancham Akshar जब दो बार आए तो उसको हम क्या करते हैं, ये नियम याद है आपको, जब जैसे पन्ना लिखा है तो हम जो पहला Pancham Akshar है उसको हम आधे स्वर में लिखेंगे, लेकिन उसको हम डॉट के रूप में नहीं लिख सकते, नहीं तो वो गलत हो जाएगा। अगर ये नियम अगर आपको पता नहीं है तो varn vichched वाले मेरे वीडियो में जाइए और आप उसे जाके फिर से देख लीजिए, वहां बहुत ही क्लियर तरीके से मैंने वो पढ़ाया है।
इसी प्रकार इनके बाद जो अंतस्थ व्यंजन जो आते हैं, य, र, ल और ऊष्म व्यंजन श, श, स, ह आदि हो तो अनुस्वार का प्रयोग होता है, ठीक है। और ये देखिए जब वर्ग से बाहर आते हैं, वर्ग से बाहर होते हैं तो और उसके बाद अनुस्वार आए तो क्या करना पड़ता है, आपको अनुस्वार एज it is dot के रूप में ही लिखा जाता है, ठीक है। और लेकिन उनका उच्चारण जो होता है वो पंचम अक्षर की तरह ही होता है। उच्चारण हमारा अंग, य, अ, न, म की तरह ही होगा। जैसे कुछ example में देखिए, यहाँ पे दिखा है संशय, ठीक है, संरचना। तो संरचना में उच्चारण जो हम कर रहे हैं इसको नौ की तरह ही कर रहे हैं, लेकिन हम varn vichched करते समय यहाँ पर पंचम अक्षर का प्रयोग नहीं करेंगे बच्चों, याद है ना, पंचम अक्षर का प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक है। नीचे हम varn vichched में और देखेंगे इसको अच्छे तरीके से। यह चिन्ह अनुस्वार का है और यह चिन्ह अनुनासिक का है। इनमें इन्हें क्रमशः बिंदु और चंद्र बिंदु भी कहते हैं। दोनों के प्रयोग में और उच्चारण में अंतर है। तो अभी देखिए मैं है जो नीचे वाली लाइन में लिखी हुई थी उसमें चंद्रबिंदु है, है तो डॉट, लेकिन वो चंद्रबिंदु है कि अनुस्वार है, आज हम उसको भी देखेंगे और उसका भी varn vichched देखेंगे। तो समरी क्या निकलता है, जो वो पैसेज दिया गया था उस पैसेज का पूरा समरी क्या हो गया, ये पंचम अक्षर कहलाते हैं, अंग, य, अड़, न और म पंचम अक्षर कहलाते हैं। एक पंचम अक्षर दो बार आए तो अनुस्वार का प्रयोग नहीं होगा, ये ध्यान में रखिए। एक पंचम अक्षर दो बार आए तो उसे अनुस्वार का प्रयोग नहीं होगा। यदि अंतरस्थ अंतस्थ व्यंजन य, र, ल, व और ऊष्म व्यंजन हो तो क्या होगा, अनुस्वार का प्रयोग होगा, परंतु उसका उच्चारण पंचम वर, वर्गों के हिसाब से ही, वर्गों के हिसाब से ही किसी और की भांति हो सकता है, ठीक है। और देख, देखिए बच्चों यहाँ पे वर्ग होना चाहिए, ये देखिए यहाँ पर ये वर्षो नहीं होगा, ये वर्ग होगा। अरे बच्चों आप लोगों को देखना चाहिए, अगर कुछ अगर है, अगर कुछ टाइपिंग में मिस्टेक वगैरह है तो आप लोगों को भी आपकी पाठ्य पुस्तक में दिया हुआ आप देख सकते हैं। अनुस्वार का प्रयोग व्यंजन के साथ होता है, अनुनासिक का अनुनासिक के स्वर के साथ, ठीक है। तो अब अब इसका हम varn vichched करके देखते हैं कि क्या है, रूल कैसे बनता है। अभी कंघा देखिए, कंघा ये दोनों भी देखिए, इसका क्या है, पंचम अक्षर का खाली प्रयोग किया गया है, ये दोनों भी शब्द क्या है, दोनों भी एक जैसे ही हैं। तो अब हम पंचम अक्षर वाले वर्णों का एक varn vichched करके देखेंगे। मैं एक दो करूंगी, बाकी सारे आप अपनी नोटबुक में करिए ताकि आपको समझ में आ जाए। तो क कब, जब क किसी भी व्यंजन के ऊपर अगर कोई भी मात्रा नहीं होती है तो उसका रूल नियम क्या कहता है, हर एक व्यंजन में क्या है, अस्वर छुपा हुआ है, ठीक है बच्चों। अब देखिए जिस वर्ण के ऊपर ये व्यंजन डॉट आ रहा है, अनुस्वार आ रहा है, उसके पास वाला व्यंजन को हम देखेंगे, ठीक है, पास वाले व्यंजन को हम देखेंगे कि ये किस वर्ग का है। तो कंघा घ किस वर्ग में आता है, क वर्ग में आता है, याद है बच्चों, क ख ग और घ अंग। ठीक है बच्चों, तो अब जो अंग है आपका, ये आपका इसका घ का पंचम अक्षर है, इसलिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये वर्ग में आता है इसलिए हम यहाँ पर अंग का प्रयोग करेंगे। और एक बात और बच्चों, जब अनुस्वार है ऊपर आ रहा है तो ये निश्चित है कि वो स्वर के बिना ही होगा, वो स्वर के साथ नहीं होगा, इसलिए हम यहाँ पर अ का प्रयोग नहीं करते हैं। फिर लास्ट में अभी देखिए, अभी कोई भी स्वर जो है व्यंजन अगर उच्चारण करते हैं तो स्वर क्या करता है, व्यंजन की सहायता करता है। और कभी-कभी स्वर स्वतंत्र रूप से आता है, जैसे कभी-कभी स्वर तर जैसे अ अनुनासिक, यहाँ पर देखो, यहाँ पर स्वतंत्र रूप से आया है, तो जहां पे स्वर स्वतंत्र रूप से किसी भी शब्द में आए तो उसे हम एज it is लिख देंगे। स्वर जैसे अ आ गया, फिर मैंने देखो पिछले वीडियो में बताया था इमली, आम, ठीक है। तो जहां पे स्वर अगर स्वतंत्र रूप से अगर स्वर आ जाए तो उसके नीचे हमें हल भी नहीं लगाना है और उसके उसको हमें varn vichched भी नहीं करना, वो एज it is आ जाता है, ठीक है। क्योंकि स्वर के देखिए, स्वर के जब नियम हमने बताए थे तो उसमें क्लियरली बताया था कि स्वर क्या होते हैं, स्वतंत्र होते हैं, उसके ऊपर कोई भी मतलब आ, वे, आ, वो किसी और से जुड़कर नहीं बनता। जैसे कि व्यंजन, प्रत्येक व्यंजन में क्या जुड़ा हुआ है, स्वर जुड़ा हुआ है, ठीक है बच्चों। तो अभी घ में कौन सी मात्रा दिख रही है, आ की मात्रा दिख रही है, तो घ के नीचे हल और आ, इस प्रकार से हो गया, ठीक है बच्चों। अब एक और वर्ड ले लेते हैं इसमें से, बाकी ये सारे सम, अभी पतंग ऐसे लिखा हुआ है, अभी इसको हम समझते हैं, अभी इसको एक बार हम समझ के लेते हैं कि क्या होता है, क्योंकि बच्चों ये बहुत स्पेलिंग मिस्टेक करने के लिए जगह पे आ जाती है। अब याद रखिए, जब कोई वर्ण ऊपर है और उसके नीचे एक वर्ण लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है कि ऊपर वाला वर्ण हाफ है और नीचे वाला वर्ण पूरा है। Do you understand बच्चों? इस बात को हमेशा ध्यान में रखिए, बहुत छोटी छोटी बातें हैं लेकिन इसे ध्यान में रखनी पड़ती है, नहीं तो हमेशा जो वर्तनी अशुद्धियां होती है वो हमेशा ही आ, होती रह जाएंगी, ठीक है बच्चों। तो अब इसका देखिए पतंग का varn vichched कैसे होगा। पतंग का varn vichched चलिए हम दिखाते हैं एक बार पतंग का varn vichched करके। हाँ, पतंग का varn vichched प के नीचे हल प्लस अ, क्योंकि कोई मात्रा नहीं है तो अ लिखना ही लिखना है। त के नीचे त, त के नीचे हल और अ प्लस अभी ये डॉट है त के ऊपर, तो इसके बाद वाला वर्ण क्या आ रहा है, ग आ रहा है। ग किस वर्ग में आता है, क वर्ग में आता है। क वर्ग का Pancham Akshar क्या होता है, अंगा होता है, ठीक है। और अंगा जो अनुस्वार के बदले आ रहा है, अनुस्वार का नियम क्या होता है, हल सहित होना चाहिए। अंग हो गया, then ग प्लस अ, ठीक है बच्चों। अब देखिए, अब एक और शब्द लास्ट लेती हूँ इस इससे संबंध का, ठीक है बच्चों। अभी संबंध देखिए आपको समझ में आ गया, ये दोनों भी एक ही है, ठीक है। अभी मैं आपको ऐसे लिखकर बताती हूँ, अभी इसका varn vichched करते हैं। तो स के साथ कोई मात्रा नहीं है, अर्थात अ प्लस अभी यहाँ पर म अनुस्वार है, तो अनुस्वार के बाद वाला वर्ण क्या है? ब है। ब कौन से वर्ग में आता है? प, फ, ब, भ, म। तो ब, प का वर्ग पंचम अक्षर क्या हो गया? म हो गया। देखिए, ठीक है, अभी म के नीचे हल और नहीं लगेगा क्योंकि अनुस्वार हाफ होता है। फिर उसी तरीके से ब, ब के नीचे कोई मात्रा नहीं है, इसलिए ब प्लस अ। और ध कौन से वर्ग में आता है? त वर्ग में आता है, और त वर्ग का पांचवा अक्षर क्या होता है? न होता है, इसलिए यहाँ पर न आ जाएगा। राइट बच्चों, समझ में आ रहा है आप लोगों को? ठीक है, नौ प्लस, फिर नौ के नीचे हल और उसके बाद ध प्लस अ। ठीक है बच्चों, आप लोगों को मुझे उम्मीद है कि बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया, कोई भी परेशानी नहीं हो रही होगी। बाकी के जो वर्ण है आप मुझे शब्द है वो आप मुझे पता है, ये नियम देखकर आप खुद भी कर लेंगे। अब हम ये देखते हैं Akshunn लिखा हुआ है, सम्मिलित लिखा हुआ है, Duanni लिखा है, chavanni लिखा है। तो इसी प्रकार से हम इन शब्दों का भी varn vichched करेंगे। Akshunn में अड़ एक हाफ होगा बच्चों, ये ध्यान में रखिए, टाइपिंग में कभी-कभी ये सारे मिस्टेक हो जाते हैं। ठीक है, अभी हम यहाँ पर लेते हैं सम्मिलित। अब देखिए सम्मिलित वर्ड का varn vichched करते हैं, एक मिनट। ठीक है, सम्मिलित का, ठीक है। अभी देखिए सम्मिलित में सौ जैसे पूरा है, सौ के नीचे हल और अ, और म हाफ है, और तो क्या लिखेंगे हम? एक म, फिर नीचे, अब ये दो साथ में आए हैं तो एक म हाफ है और दूसरा म पूरा है, तो एक म हाफ, और इसके साथ कौन सी मात्रा है? छोटी ई की मात्रा है। ठीक है बच्चों, और ल, फिर ल के नीचे हल, छोटी ई और त प्लस ई, ई नहीं है, अ, सम्मिलित। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से हमें varn vichched करना है। बहुत बच्चे ये मिस्टेक कैसे करते हैं, अगर ई पहले आ गई है तो बच्चे पहले क्या करते हैं, ई लगाते हैं जैसा लिखा है, फिर उसके बाद म लिखते हैं। ये चीज गलत है। ठीक है, कोई भी देखिए, अब ये, ये देखिए, जब हम टाइपिंग वगैरह करते हैं, कीबोर्ड में इस्तेमाल करते हैं, तो अगर आपका वर्तनी शुद्ध नहीं होगा तो वो कभी भी शब्द आपको सही आएगा ही नहीं, लिख कर आएगा ही नहीं। ठीक है बच्चों, अब इसी प्रकार से Duanni देखिए, अभी Duanni में आप देखिए, अब रूल क्या कहता है, नियम क्या कहता है, ये दोनों पंचम अक्षर है, राइट बच्चों, ये दोनों पंचम अक्षर है, तो दोनों पंचम अक्षर एक साथ जब आते हैं तो क्या नियम होता है, एक वर्ड, इसको हम डॉट में लिख सकते हैं क्या? जी नहीं बच्चों, डॉट में नहीं लिखेंगे, क्यों डॉट में लिखेंगे तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, इसलिए जब दो पंचम अक्षर हमेशा एक साथ आए तो ये देखिए Duanni, chavanni और अन्न, सम्मिलित, Akshunn, तो क्या हो जाता है, पहला वाला जो पंचम अक्षर है वो हाफ में कन्वर्ट हो जाता है और दूसरा वाला जो है वो पूरा में हम उसी प्रकार से लिख देते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये वर्ण, ये केवल पंचम अक्षर का दूसरा रूल है कि दो पंचम अक्षर, दो पंचम अक्षर जब एक साथ आए, एक साथ आए तो क्या हो जाता है बच्चों, एक साथ आए तो एक पंचम अक्षर किसमें कन्वर्ट हो जाता है, आधे में कन्वर्ट हो जाता है। तो बच्चों उम्मीद है मुझे कि आप इसका भी varn vichched कर लेंगे। एक का मैंने करके दिखाया, बाकी का आप खुद कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए कि आपको आ रहा है कि नहीं आ रहा है, करके दिखाइए। और अगर कुछ भी डाउट होता है तो मैं सारे कमेंट्स देखती हूँ पर्सनली, तो मैं आपको उसका रिप्लाई भी दूंगी। ठीक है बच्चों, अभी देखिए नेक्स्ट है आपका संशय, संसद, संरचना, संवाद। अब यहाँ पर नियम क्या कहता है, एक बार फिर से देख लीजिए। अब तीसरा रूल आता है varn vichched का, क्या नियम आता है कि अगर वर्ग से बाहर हो, अगर जिसके ऊपर डॉट है, जिस वर्ण के ऊपर डॉट है, यह याद रखिए, जिस वर्ण के ऊपर डॉट है उसके बाद वाला वर्ण हम देखते हैं। तो इस संशय स के ऊपर डॉट है, उसके बाद वाला क्या है, श है, यहाँ पर भी स है, यहाँ पर र है, यहाँ पर व है, यहाँ पर ह है। ठीक है बच्चों, तो वर्ग से बाहर कोई वर्ण आए, कोई वर्ण आए तो क्या करते हैं हम, अनुस्वार को एज इट इज लिख देते हैं, अनुस्वार को एज डॉट के रूप में, उसके उसके मुख्य रूप में हम, जैसे अनुस्वार हम पढ़ते हैं जब स्वर की पढ़ा था तो अनुस्वार इसी रूप में लिखा रहता है, तो इसी रूप में हम इसे लिख देते हैं। और varn vichched करते समय भी ये चीज ध्यान में रखिए, क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि कहाँ कहाँ पर हमें पंचम अक्षर लिखना चाहिए varn vichched करते समय और कहाँ पर अनुस्वार का प्रयोग करना चाहिए। मैक्सिमम बच्चे क्या करते हैं, यहाँ पर गलतियां करते हैं, तो वो गलती आपको नहीं करनी है बच्चे, ठीक है। अब देखिए, अब मैं यहाँ पर आपको संवाद, एक कोई भी वर्ड बोलिए उसका हम varn vichched करके देखते हैं, ठीक है। अब इसका क्या हो जाएगा, सौ, सौ पूरा है, सौ के साथ कोई मात्रा नहीं है इसलिए सौ पूरा हो गया। अब इसके बाद डॉट का आ रहा है, अभी डॉट के बाद क्या है, व है। व क्या होता है, वर्ग से बाहर है, क ख ग, जो क से लेके म तक वर्ग है उससे बाहर है ना बच्चों, उससे बाहर के ये शब्द है, य र ल व और श स। देखिए आपके पुस्तक में लिखा हुआ है वो ऊष्म व्यंजन और अंतस्थ व्यंजन अगर आते हैं तो। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर अनुस्वार का चिन्ह लगा देंगे, या तो हम अनुस्वार लिख भी सकते हैं, लेकिन उतना मेहनत कौन करेगा बच्चों, एग्जाम में आएगा तो हम केवल डॉट लगा सकते हैं तो भी करेक्ट हो जाएगा। ओके, फिर व के साथ आ है तो व प्लस आ और प्लस द प्लस आ। बच्चों स्वर के नीचे हल लगेगा क्या, लगेगा क्या बताइए, कमेंट्स में कीजिए। जी नहीं, क्यों नहीं लगेगा, क्योंकि स्वर स्वतंत्र होते हैं और प्रत्येक व्यंजन में स्वर मिक्स होता है, ये ध्यान में रखना है। और स्वर जहां पर आए वहां पर हमें क्या करना है, स्वर को एज इट इज हम लिख देंगे, ठीक है। कोई भी शब्द में अगर स्वर आता है तो उसे हम एज इट इज लिख देते हैं। अब देखिए एक और नियम है, अब ये चंद्रबिंदु वाले नियम है अनुनासिक का। अभी पिछले अनुस्वार और अनुनासिक का वीडियो अगर आपने नहीं देखा होगा तो उसे जरूर देखिए। वहां पर मैंने आपको बताया था क्या कि अनुस्वार दो रूपों में आता है। जहां पर ये ये होती है शिरोरेखा, ये जो शब्द के ऊपर लिखी हुई है ये ये होती है शिरोरेखा, ठीक है। ये इंग्लिश में ऐसी कोई रेखा वेखा नहीं होती है, लेकिन आ, hindi में हम शिरोरेखा आ, किसी भी शब्द के ऊपर ऊपर शिरोरेखा लगाते हैं। तो जब शिरोरेखा के ऊपर कोई मात्रा नहीं होती है, मात्रा कोई नहीं होती है और चंद्रबिंदु का उच्चारण आता है तो चंद्रबिंदु इस रूप में लिखा जाता है। लेकिन अगर कोई मात्रा आ गई तो अब ये देखिए कौन कौन सा मात्रा मैंने सिखाया था यहाँ पर, अ, ठीक है, अ आ की मात्रा और उ उ की मात्रा, ठीक है, उ उ। तो इन सभी मात्राओं के साथ चंद्रबिंदु अपने मूल रूप में आएगा। और इसके अलावा अगर शिरोरेखा के ऊपर कोई मात्रा आ गई, अभी इस कोई मात्रा कौन कौन सी आ जाती है, ई की मात्रा आती है, बड़ी ई की मात्रा आती है, उ की मात्रा, उ नहीं, ओ की आती है, औ की आती है, ठीक है, ए की भी आती है और आई की भी आती है, ठीक है। अगर इनमें से किसी की भी मात्रा अगर शिरोरेखा के ऊपर आ गई और उच्चारण में चंद्रबिंदु का आ रहा है तो हम चंद्रबिंदु को ऐसे डॉट के रूप में लगा देंगे। समझ में आए बच्चों? अभी मैं सबसे छोटा चीज मुंह का एक varn vichched लेती हूँ। मुंह का varn vichched हम कैसे करेंगे, म के नीचे हल और ये उ, ठीक है बच्चों, प्लस चंद्रबिंदु। अब चंद्रबिंदु को हम क्या करेंगे, एज इट इज जैसा है वैसे के वैसे हम चंद्रबिंदु को यहाँ पर लिख देंगे और ह प्लस अ लिखेंगे, ठीक है। अब एक दूसरा ले लेते हैं, एक मय का, ठीक है, मय के डॉट में। अभी म प्लस ए होगा बच्चों, ए आएगा क्योंकि यहाँ पे दो मात्रा है इसलिए यहाँ पर ए आएगा। और डॉट के बदले में हम क्या लिखेंगे, डॉट के बदले में क्या आएगा बच्चों बताओ जल्दी से कमेंट में। डॉट के बदले में आएगा आपका चंद्रबिंदु, क्योंकि ये अनुस्वार नहीं है, ये भूल मत कीजिएगा कि यहाँ पर डॉट एक सिंगल दिख रहा है तो ये सिंगल दिख रहा है तो ये क्या हो जाएगा, अनुस्वार हो जाएगा। ये जी जी नहीं, ये अनुनासिक ही है, ठीक है बच्चों। मुझे उम्मीद है कि आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा और सारे नियम आपके जो भी दुख का अधिकार के पाठ में varn vichched से संबंधित जो भी नियम थे वो मैंने पूरा किया। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करना भूले नहीं, जरूर कीजिए कमेंट, ठीक है। थैंक यू बच्चों।